हलो दोस्तों, जैसा कि आप देख पारे होंगे, आज हमारे पास है Xiaomi का Poco F6 और OnePlus का OnePlus 12 तो आज के इस वीडियों हम दोनों ही फोन के एनिमेशन का कमपैरिजन करने वाले हैं Xiaomi का फोन के अंदर हम इस टाइम पे Hyper OS 1.5 यहां पे रन कर रहे हैं और OnePlus 12 के अंदर हम इस टाइम पे Oxygen OS 14.1 यहां पे रन कर रहे हैं दोनों ही फोन जो हैं अपने लेटेस्ट OS के उपर हैं तो दोनों ही फोन का हम एक साइड बाई साइड जो है एनिमेशन करने वाले हैं तो आप मुझे कमेंट करके जरूर देगा कि आपको Oxygen OS 14.1 के अनिमेशन जादा बेटर लगे या फिर Hyper OS 1.5 के तो चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं तो आप देखी पारे होंगे दोनों की फोन जो है हमारे यहां अपडेटर हैं और Android 14 के परण कर रहे हैं यह Hyper OS 1.5 और यह Oxygen OS 14.1 के साथ आपको यहां पर देखने को मिलता है तो सबसे पहले गुछ अनिमेशन यहां पर टेस्स करने वाली हैं तो सबसे पहले चैक करते हैं screen of animation जैसी आप screen of आउफ हो जाती है और यह थोड़ा सा टाइम लेता है बट यहाँ पर हाइपर वस में जो है एक एक अनिमिशन के साथ आपको देखने को मिलता है यह रेक पार होंगे एक दम पॉफिट तरीके से विजिबल है बट यहाँ पर थोड़ा डिले आपको ऑक्सिजन ओवेस में यहा ओने बट दोनों ही फोन्स कथ घ सब्सक्राइप करना का यहाँ पाट और हिला के अंट अब बातको लें थेंगे कुछ कुछ कंट्रोल पारal परोजशन यहाँ आपको यहा को और पो देखने को हैं और को मिले आपको लॉक पारों संट्रो yourself एक कुछ किस तरीका एनिविशन सी आपको यहाँ पर देखने के स्मूधर और वर सॉट गैने के साथ क्वानने सस्वाथ देखने मिलते हैं तो chrono ब्लर बैगरों को साथ जो है फुली एक ही स्वाइप में जो है कंट्रोल सेंटर जो है यहाँ पर विजिबल हो जाता है आपको कुछ इस तरीके एनिमेशन के साथ आप यहाँ पर देखने में बूलता है नीचे आपको यहाँ पर एडिट का उप्शन मिलता है और यहाँ पर इसके मेनू के बटन में प्रोवाइट किया जाता है अगर कुछ टॉगल की बात की जाए तो वाइफा का टॉगल आप देखवाएं कुछ इस तरीके एनिमेशन के साथ आपको ऑक्सिजन ओवेस 14.1 में देखने मिला है अगर हम वो वाइपर वस 1.5 की बात करें तो आप दे जो कि इस टाइम पर आपको हाईपर वस 1.5 में यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है तो कुछ इस तरीकी के एनिमेशन जो को आपको यहाँ पर ऑक्सिजन 14.1 और हाईपर विया ज्त ज्यादा बैटर यहां पर लें को काफी अलग सा इफेट आपको यहां पे आपको देखन को मिलेगा ऐनीमेंस में काफी अच्छा काम किया है एक बाउंस से फिट आपको यहां पर देखने को मिलता है आप देख मैं इसको सुइप करते है एक बाउंस अवर्परियट किया जाता है अब बात करते हैं ऐप ओपनिंग और क्लोजिंग अनिमेशन दोनों ही फोन में हम तो आप मोझे कमेंट करके जरूर किसकेंप्ले Х能sama यहांपे तरह को मिलते हैं तो फॉन की बात करें तो यह देख पाने हैं कि इसमें आपको आई पलोर डेयलर मिलता है कि हैं यहांपको का दिखने को मलता है काफी क्बफ अनिमेशन दौनों ही पॉनस आपको यहां पर गॉस को यहां पर जे है पर यहाँ कुछ थोड़ी से आपको यहां पर consiste is को करते हैं तो कुछ इस इस तरी का इν North भी घुटर विच्ण गुलती है। है क्लाउड के लिया यहां पर देखने को हुझता है जो कि Oxygen OS 14.1 ने यहाँ में यहां पर देकने को मिलते हैं लिए करद तो कुछ इस दो क्लोजिंग ग्लोजिंग ऐनिमिशन और ओप्निग ऑनिमेशन तivenNow लिया पर यहां पर मुझे वैदर का एनिमेशन जो है HyperOS 1.5 में ज़्यादा बेटर लगा है अब बात कर लेते हैं दोनों ही फोन के Recent Apps के Animation के बारे में किस तरीके Animation जो है आपको यहाँ पर इसके अंदर देखने को मिलते हैं तो दोनों ही फोन में आपको Recent Tab में आपको दिखाना चाहूंगा दिखिए Oxygen OS 14.1 में कुछ इस तरीके Animation आपको देखने के बिलते हैं नीचे आपको सभी जो आपके Recent Tabs हैं उनके वहाँ पर आइकन सापको देखने को भी लेंगे नीचे Close All का बटन और कितनी मेमरी आप फोन में यूस कर रहे हैं वो सारे Option में बिल जाते हैं कुछ इसी तरीकी Option यहाँ पर देखने का बिलते हैं यहाँ पर आपको Cross Cup बटन और ऊपर आपको Ram Info यहाँ पर देखने को बिलते हैं कुछ इस तरीकी आप स्लाइट करें तो सभी के सभी Apps को यहाँ पर आप यहाँ पर देखने को मिली है process. Less i匹ा बेंटर यहां पे देखने को मिली है अगर दोनों फोर्न में hem Close All की प्तलिन करें कुछ इस तरीकी एनमीशन के साथ को यहa इफैक्ट आपको देखने को यहाँ पे मिल रहता है तो कुछ इस तरीकी ऑर दोनों ही फोर्ञेट देखने के हैं और वेट करूंगा आगे चलके आपको और भी काफी सारी वन प्लस टूर के लिटिल वीडियो हमारे चैनल पे देखने को मिलने वाले हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक कियर एंड बाबाई